दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं एक बेबी स्टॉक के बारे में जिसका जन्म अभी सिर्फ सवा साल पहले ही हुआ है। उसको जन्म देने वाली माँ जो है उसके नाम में भी मदर आता है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ एमसुमी वायरिंग के शेयर के बारे में। इस स्टॉक का आज हम फंडामेंटल एनालिसिस भी करने वाले हैं, साथ ही ये भी मैं बताऊंगा कैसे इस स्टॉक में अगर आप 100-200 क्वांटिटी भी खरीद के छोड़ देते हैं तो ये अकेला आपको करोड़पति बना सकता है, क्योंकि ऑलरेडी संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल ने पास्ट में इतनी बार बोनस दिया है, जो सिलसिला कॉन्टिन्यूसली जारी है और यही सिलसिला हमको एमसुमी में भी देखने को मिलेगा। और आज हम जानेंगे एमसुमी आने वाले 10 साल में, 15 साल में कितनी बार बोनस देता हुआ नजर आ सकता है, किस तरीके से ये स्टॉक आपको करोड़पति बनाने का दम रखता है एंड कंपनी के फंडामेंटल एनालिसिस कैसे हैं, वो भी आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और जानते हैं इस स्टॉक के बारे में डिटेल में। बात करें अगर हम motherson sumi वायरिंग इंडिया के स्टॉक की, तो सबसे पहले इसका प्राइस देखते हैं। प्राइस जो देखने को मिलता है अप्रॉक्सीमेट पचपन रुपये के आसपास देखने को मिलता है। जिस समय मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ उस समय पचपन रुपये है, हो सकता है जिस समय आप वीडियो देखें थोड़ा बहुत प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है। अब यहाँ पर अगर आप कंपनी का मार्केट कैप देखोगे तो चौबीस हज़ार दो सौ छिहत्तर करोड़ का देखने को मिलता है। एंड यहाँ पर संवर्धना motherson company जो है एक जॉइंट वेंचर के साथ काम करती है, यानी कि यहाँ पे Sumitomo wiring systems and Motherson group जो है वो एक जॉइंट वेंचर में काम करता हुआ नजर आता है। और ये एक मार्केट लीडर भी देखने को मिल रहा है वायरिंग हार्नेस के बिजनेस में, जहां पर इनका 40% का मार्केट शेयर है। यानी कि अगर मार्केट में 100 प्रोडक्ट सेल होते हैं उसमें से 40 प्रोडक्ट आपको एमसुमी यानी कि motherson sumi वायरिंग के देखने को मिलेंगे। रेस्ट 60 प्रोडक्ट जो है वो वेरियस अदर अदर कंपनीज के हैं। अब यहाँ इस स्टॉक का बावन वीक हाई जो है वो है लगभग इकहत्तर रुपये बीस पैसे का। बावन वीक लो की अगर हम बात करें तो वो है लगभग बयालीस रुपये के आसपास का। वहाँ से स्टॉक काफ़ी ऊपर ट्रेड कर रहा है और बावन वीक हाई से देखें तो अच्छे खासे डिस्काउंट पे है। फंडामेंटल्स के बेसिस पे अगर आप स्टॉक का पी देखोगे तो बहुत ही शानदार है। एक आउट परफॉर्मर स्टॉक है, मैंने पहले काफ़ी बार बताया है। इस स्टॉक में आपको अगर लॉन्ग टर्म के विजन से इन्वेस्टमेंट करनी है, जब भी डिप मिले हमेशा इस स्टॉक को खरीदे, क्योंकि फंडामेंटल्स इस स्टॉक के बहुत ही सुपर डुपर है। यहाँ पर अगर आप देखोगे इंडस्ट्री लगभग 25 के पीई पे ट्रेड करता है, जबकि स्टॉक जो है वो सत्तावन के पीई पे ट्रेड करता हुआ नजर आता है, यानी कि इंडस्ट्री से भी डबल के पीई पे। अब यहाँ पर एक कन्फ्यूजन और मैं क्लियर कर दूं आप लोगों की, बहुत सारे लोगों को एक कन्फ्यूजन ये भी रहता है कि जो 30 की पीई वाला स्टॉक है या 30 से कम के पीई वाला स्टॉक है वो काफ़ी अच्छा है इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। एंड उससे ऊपर जो भी हमको पीई वाले स्टॉक्स देखने को मिलते हैं वो थोड़े से ओवर वैल्यूड होते हैं। बट अगर आप सेगमेंट की बात करो तो अगर आप देखोगे motherson sumi वायरिंग जो है वो 57 के पीई पे ट्रेड कर रहा है और इसका सेगमेंट जो है और उसमें ये 40% की लीडरशिप भी रखता है। तो थोड़ा सा अगर ओवर वैल्यूड होगा भी तब भी कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि स्टॉक ने ऑलरेडी एक बार अच्छी तेज़ी बना के करेक्शन दिखा दी है। बुक वैल्यू देखें तो लगभग दो रुपये सैंतालीस पैसे बुक वैल्यू से अच्छा खासा ऊपर है, 22 टाइम्स के आसपास ये ऊपर देखने को मिलता है। और स्टॉक जब से लिस्ट हुआ है कंपनी ने एक बार डिविडेंड भी दिया है। डिविडेंड यील्ड देखें तो 1% के आसपास का डिविडेंड यील्ड है। कंपनी का आर ओ सी 59% से ज़्यादा का है। आर ओ ई की बात करें 50% से ज़्यादा का देखने को मिलता है। और मैं बोलता हूँ अपनी मोस्टली वीडियोज़ में, किसी भी अच्छी कंपनी की तलाश अगर आप कर रहे हो और उसमें अगर आपको आर ओ सी या आर ओ ई देखना है तो मिनिमम 15% से ज़्यादा होना चाहिए और 30% से ज़्यादा है तो वो काफ़ी अच्छा कंसीडर भी किया जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो 60% के आसपास तो आर ओ सी आ रहा है, 50% के आसपास आर ओ ई भी देखने को मिलता है। वहीं अगर हम बात करें अर्निंग पर शेयर, तो कंपनी की अर्निंग जो है वो अभी काफ़ी लो है। यही कारण है कि ये स्टॉक अभी आपको 3 डिजिट में देखने को नहीं मिल रहा और बहुत जल्दी ये 3 डिजिट की वैल्यूएशंस तक पहुंचता हुआ भी देखने को मिलेगा। ऑलरेडी अगर हम देखें एक मार्केट में बहुत बड़ी न्यूज़ आई है, गवर्नमेंट ने इतना बड़ा फैसला ले लिया है कि 2027 तक डीजल के जो व्हीकल्स हैं वो गाड़ियां सारी आपको रोड से हटती हुई नज़र आ जाएंगी। तो अपने आप में जो इस सेगमेंट में तेज़ी जो है वो बनने के चांसेस गवर्नमेंट की तरफ से आ चुके हैं। गवर्नमेंट का एक ऐसा फैसला रहा है जिससे ऑटो एंसिलरीज बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से अब बूम करता हुआ आपको देखने को मिल जाएगा। कंपनी पे कर्जे की बात करें तो 0.34 का कर्जा है, लेस देन 1 का अच्छा माना जाता है और यहाँ पर लेस देन 1 से भी काफ़ी कम नज़र आता है। प्रमोटर्स की होल्डिंग 61.7% जो अपने आप में काफ़ी डिसेंट होल्डिंग है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो 11.5%। थोड़ा सा कंपनी को यहाँ पर मार्जिन्स के ऊपर फोकस करना पड़ेगा, देन ये कंपनी आपको काफ़ी शानदार रिजल्ट प्रोवाइड करेगी। और जैसे ही ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन इंप्रूव होंगे ऑटोमेटिकली अर्निंग्स कंपनी की बढ़ेंगी और अर्निंग्स बढ़ेंगी तो ऑटोमेटिकली स्टॉक को एक बूस्ट मिलेगा। करंटली कंपनी के पास अगर हम देखें डेप्ट कितना है तो वो है 374 करोड़ का। रिजर्व अगर हम देखें तो वो है 777 करोड़ के आसपास, जो अपने आप में मैं बात करूं तो काफ़ी अच्छा फिगर है। और कुछ नंबर्स ऐसे भी हैं यहाँ पर जो मैं आपको ज़रूर दिखाना चाहूँगा, जैसे कि कंपनी की अगर हम बात करें इंटरेस्ट कवरेज रेशियो 17 की देखने को मिलती है। मिनिमम किसी भी कंपनी की इंटरेस्ट कवरेज रेशियो 15 या उससे ज़्यादा हो तो वो एक अच्छी कंपनी में कंसीडर होती है। साथ ही कॉन्टिजेंट लायबिलिटीज़ की अगर बात करें तो मात्र 2.5 करोड़ के आसपास है, जो अपने आप में बहुत ही छोटा सा नंबर है।
अगर ये नंबर ज़्यादा होता हमारे रिजर्व से तो कंपनी के लिए एक बहुत ही बड़ा खतरा होता, बट अभी कोई भी खतरा, किसी भी तरीके का खतरा मुझे इस स्टॉक में नज़र नहीं आता। अगर बात करें अर्निंग पर शेयर्स की तो बस वही एक ऐसा वीक पॉइंट है जो थोड़ा सा स्टॉक को नीचे की तरफ लेके आया है। थोड़ा सा कंपनी अगर अर्निंग्स पे फोकस करे, ऑपरेटिंग मार्जिन थोड़ा सा इंप्रूव हो जाए, ऑटोमेटिकली ये स्टॉक आपको काफ़ी अच्छे से बूस्ट करता हुआ देखने को मिलेगा। अब चलते हैं चार्ट की तरफ। चार्ट अगर आप देखोगे स्टॉक का पहले थोड़ी सी वीकनेस, एक अच्छा मोमेंटम बना, और अगर वॉल्यूम बाइंग देखें, यहाँ पे आपको एक बार दिख रहा होगा वॉल्यूम का, यहाँ पर आप देख सकते हो 65, 66, 7 के वॉल्यूम आपको दिख रहा है। ये सबसे बड़ा वॉल्यूम बाइंग अभी तक का देखने को मिला है यहाँ पर। एंड उसके बाद मार्केट में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी थी तो स्टॉक काफ़ी करेक्ट हुआ और एक 46, 47 की रेंज में भी आया। बहुत अच्छा मौका दिया बाइंग का, वापस यहाँ से ऊपर निकल गया। एंड अभी ये स्टॉक अपने 50 DMA and 200 DMA दोनों से लगभग ऊपर ही ट्रेड करता हुआ देखने को मिलता है, जो ये बताता है कि स्टॉक में स्ट्रेंथ है, बायर्स स्टिल यहाँ पर एक्टिव हैं और बाइंग करते हुए नजर आ रहे हैं। एनालिसिस के पॉइंट से अगर आप देखोगे तो कंपनी की वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट जो है वो यहाँ पर रिड्यूस होते हुए देखने को मिल रही है, जो 45 6 डेज के आसपास थी, अभी वो 36 डेज के आसपास रह चुकी है। इस स्टॉक का एक कॉन जो है वो बस यही कि ये बुक वैल्यू से काफ़ी ऊपर ट्रेड करता है, एंड बुक वैल्यू से ऊपर ट्रेड करना मुझे नहीं लगता कि कोई बहुत बड़ा ऐसा रीज़न है। धीरे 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 कंपनी इंप्रूवमेंट करेगी, स्टॉक और भी ऊपर जाता हुआ नजर आएगा, तो उस समय तो ये बुक वैल्यू से और ऊपर देखने को मिलेगा, तो इसलिए कोई बड़ी घबराने की बात नहीं है। अब अगर हम पीयर कॉम्पिटिटर्स की बात करें तो बॉश यहाँ पे एक बहुत बड़ा पॉपुलर ब्रांड है। मार्केट कैप की अगर आप बात करोगे तो इसका देखो लगभग छप्पन हज़ार सात सौ करोड़ का है, उसका आधा market cap approximate Motherson Sumi wiring में देखने भी मिलता है। एंड यहाँ पर अगर आप इन सात ऑटो एंसिलरीज के स्टॉक में देखो तो एक चीज़ कॉमन जो नज़र आएगी वो ये कि मोस्टली स्टॉक थ्री डिजिट फोर डिजिट में है। अभी तक दो अंडर वैल्यूड स्टॉक हैं जो है Samvardhana Motherson and baby company Motherson wiring. ये दोनों स्टॉक में भी तेजी बनी तो ये आपको ये थ्री डिजिट नहीं फोर डिजिट में भी जाते हुए नजर आएंगे। इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि फंडामेंटल्स बहुत मजबूत है, इतना दम है कि ये करोड़पति बना सकता है। अब क्वार्टरली रिजल्ट की तरफ चलें तो आप देख सकते हो जो सेल्स है थोड़ा बहुत इंपैक्ट होता हुआ नजर आ रहा है मार्केट में, क्योंकि ऑटो एंसिलरीज पिछले एक डेढ़ साल से तो परफॉर्म नहीं कर रहा था, अब थोड़ा सा मोमेंटम बनना स्टार्ट हुआ है। सुमिटोमो ने कुछ समय पहले स्टेक सेल किया था, उससे भी थोड़ा सा स्टॉक में प्रेशर बना था। जो मेन इनकी कंपनी है मदर कंपनी, उसमें स्टेक सेल हुआ था, उसका इम्पैक्ट ओवरऑल कंप्लीटली ग्रुप पे भी पड़ा है। तो स्टॉक थोड़ा सा प्रेशर में था, अब थोड़ा सा प्रेशर से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ना स्टार्ट हुआ है। ओवरऑल मैं नंबर्स की बात करूं, अभी तक जो नंबर है उसमें कभी भी कंपनी लॉस में तो नहीं दिखी। पीएनएल अगर आप देखोगे 2021 2022 का देखने को मिलता है, जहां पर सेल्स ऑब्वियस सी बात है बढ़ती हुई नजर आई है। प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो वो भी थोड़ा सा बढ़ता हुआ ही नज़र आता है। ओवरऑल मैं अगर फंडामेंटल्स के बेसिस पे देखूं अच्छा है, पीएनएल कंपनी के अच्छे हैं, क्वार्टरली रिजल्ट अच्छे हैं और एक और सबसे अच्छी चीज़, शेयर कैपिटल किसी भी कंपनी का कम होना बहुत अच्छा माना जाता है। स्टॉक लिस्टिंग के बाद से शेयर कैपिटल ऑलमोस्ट आधे से भी कम हो गया, जो अपने आप में बहुत बड़ी बात है। रिजर्व्स की अगर हम बात करें तो रिजर्व्स कंपनी के यहाँ पर अगर आप देखो थोड़े बहुत कंपनी ने बिजनेस को एक्सपेंड करने के लिए यूज़ किए हैं। वही चीज़ हमको बोरोइंग्स में भी देखने को मिलती है। बोरोइंग्स भी कंपनी की थोड़ी सी बड़ी है, बट यहाँ पर स्टिल कोई बड़ी घबराने की बात नहीं है कि कंपनी की बोरोइंग्स बढ़ गई तो क्या कंपनी कर्जे में डूब जाएगी। बहुत बड़ा ब्रांड है, अगर आप देखोगे इसके बारे में जानोगे तो आपको समझ में आएगा कि ये कितनी बड़ी कंपनी है, कितना बड़ा ये ब्रांड है। अब ये किस तरीके से आपको बोनस से करोड़पति बना सकता है, थोड़ा सा वो समझा देता हूँ। इसकी मदर कंपनी की जो हिस्ट्री है उस पर चलते हैं। संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल लगभग उन्नीस सौ सत्तानवे में कंपनी ने यहाँ पर पहला बोनस दिया, दूसरा बोनस, तीसरा बोनस, चौथा बोनस। अगर आप देखोगे ओवरऑल उन्नीस सौ सत्तानवे से 2022 तक कंपनी ने 10 बोनस दे दिए हैं। दो स्टॉक स्प्लिट भी कंपनी कर चुकी है, टोटल 12 कॉर्पोरेट एक्शन हो चुके हैं। अब यही चीज़ हमको मदरसन सुमी वायरिंग में भी तो देखने को मिलेगी ना, क्योंकि ये कंपनी अभी एक साल पहले लिस्ट हुई, लिस्टिंग के बाद बोनस मिल गया। तो अगर कंपनी आने वाले समय में भी आपको 10 साल के अंदर 5 बोनस या 20 साल के अंदर 10 बोनस दे देती है, क्योंकि स्टॉक स्प्लिट के लिए तो अब कोई गुंजाइश बची नहीं, एक रुपये की फेस वैल्यू है, तो यहाँ पर ऑप्शन क्या बचता है, सिर्फ और सिर्फ बोनस का। बोनस की अगर हम बात करें तो जो मदर कंपनी है वो ऑलरेडी बोनस की हिस्ट्री बहुत अच्छी मेंटेन कर रही है एंड यहाँ पर लगभग उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2022 तक 25 सालों के अंदर कंपनी ने 10 बोनस दे दिए, दो स्टॉक स्प्लिट दे दिए, तो 12 कॉर्पोरेट एक्शन कर दिए 25 साल में। ऑन एन एवरेज दो साल में एक कॉर्पोरेट एक्शन निकल कर आता है। हर दो साल में अगर ये कंपनी बोनस देती है और आप 100 क्वांटिटी भी खरीदते हो तो ऑटोमेटिकली 20 साल बाद वो क्वांटिटीज़ का वॉल्यूम बहुत बढ़ चुका होगा। सेकंड चीज़, अभी स्टॉक टू डिजिट में है, 20 साल बाद मिनिमम फोर डिजिट में होगा, तो स्टॉक की जो वैल्यूएशंस हैं वो भी बढ़ेंगी। स्टॉक का जो प्राइस है वो बहुत अच्छा होगा, तो ऑटोमेटिकली आपकी जो रिटर्न्स की कैलकुलेशंस हैं वो भी बढ़ जाएंगी, क्योंकि अभी ये स्टॉक सपोज पचपन रुपये पे है, दस साल बाद अगर ये स्टॉक पंद्रह रुपये हुआ तो उस समय तक आपके जो शेयर्स बोनस से ग्रो हुए हैं उनकी भी तो वैल्यू बढ़ेगी ना। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे तो फंडामेंटल्स अच्छे हैं, बोनस की हिस्ट्री मदर कंपनी की अच्छी है और बेबी कंपनी की भी अच्छी होगी, क्योंकि लिस्टिंग के बाद ही कंपनी की तरफ से बोनस दिया गया था पाँच शेयर पे दो शेयर का, ऑन एन एवरेज अगर आप निकालो ढाई शेयर पे एक शेयर का। अब आगे चल के कंपनी दो शेयर पे एक शेयर दे देगी तो वो और अच्छा हो जाएगा, क्योंकि उससे हमारे शेयर्स का वॉल्यूम और बढ़ता हुआ नजर आएगा।
लॉन्ग टर्म का एक बहुत दिग्गज खिलाड़ी है। अगर आप संवर्धना मदरसन इंटरनेशनल की बोनस की हिस्ट्री जानना चाहते हो तो मैं ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बना चुका हूं, आप चेकआउट कर लेना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और ऊपर आई बटन में भी ऐड कर दूंगा। फिलहाल इस वीडियो को मैं एंड करता हूं। उम्मीद करता हूं वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। जो कॉन्सेप्ट इन्वेस्टमेंट का मैं आप लोगों को समझाना चाह रहा हूं वो समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेक श्योर लाइक ज़रूर करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं जल्दी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए tata bye bye and thank you for watching.